प्रस्तु थे लोक संपदा के संसकार गीतों पर आधारित कारिक्रम संसकार सरिता आप सभी को नीता अगरवाल का नमसकार संसकार सरिता कारिक्रम में स्वागत है आप सभी का किसी भी देश राज्य के संपून समाज का दरपण होती है वहां रची बसी उसकी लोक संपदा और लोक संपदा का महत्वपून हिस्सा होती है हमारे लोक गीत शोडश संसकारों में गाय जाने वाले ये लोग गीत हमारी भारतिय संस्कृती में रचे बसे ये लोग गीत दरशाते हैं हमारी समाज की एकता प्रेम अपनत्व और सुख दुख की भावना को इन लोग गीतों में विभिन रसरंग भी समाई हुए होते हैं आईए सुनते हैं रोतक में गाया जाने वाला एक जच्चा लोग गीत जिसमें नवजात जन्म खुशी के अवजर पर नंदरानी अपनी भावी से कंगन मांग रही हैं और जच्चा भावी का कहना है कि ये तो मैं अपने पिता के घर से लाई थी इसी तरह नंद द्वारा अन्ने गहने मांगने पर भी जच्चा यही उत्तर दे रही है कि ये तो मैं अपने पिता के घर से लाई थी आईए सुनते हैं ये लोग गीत कि युक अगनवा तो मैं बाप गेते लियाई यूक अगनवा मैं ते बाप गेते लियाई रोपया ले जानण दिलाल के हुए का रोपया ले जानन दिलाल के हुए का कंगनवा मंगनन दिलाल के हुए का मेरा हार मंगनन दिलाल के हुए का ये हार तो में बाप कदल्याई ये हार तो में बाप के दयाई रतन वा मंगनन दिलाल के हुए का कंगनवा मंगनन दिलाल के हुए का मेरा दिलाल के हुए का मिलंगा मांग नन दिलाल के हुँए का, यह इंका में बाप के तेलिआई, जो लेंगा तो मैं बाप के तेलिआई, च४वन ने ले जानन दिलाल के आख का, मांगनन दे लाल के हुए का मिर पायल मांगनन दे लाल के हुए का मिर पायल मांगनन दे लाल के हुए का ये पायल तुम्हें बाप के तेल्याई ये पायल तुम्हें बाप के तेल्याई अगला लोगीत जिसमें जच्चा द्वारा ओड़े जाने वाले विशेश वस्त्र पीलिया का जिक्र है जच्चा बहुत सुन्दर पीलिया लेना चाहती है कपड़ा रंगने वाली इस्त्री से जच्चा कह रही है कि तुम पीलिया के पल्ले पर मूरनी लिख दो और बीच में चांदी का चांद लगा दो कपड़ा रंगने वाली स्त्री पूछती है ऐसा क्यूं तो जच्चा खुशी पूर्वक उत्तर देती है कि तुम मोरनी नाच करोगी और चांद पीलिये पर अपनी चांदनी बिखेरेगा ऐसे सुन्दर भावों से भरा है ये लोगीत कार्याई पीला पाठ पीले पर चाला रोप देr बिच में तो चांदी को चांदे पिले पर चांडे रोप दे के करगे जचा मोरानी के करगे जचा मोरानी के करगे जचांदे पिले पर चांडे रोप दे के करगा चांदी चांद पिले पर चाला रोप दे नाच करगी रचीम्बी मोरानी माच करंग इर चिंबी मावराणी चांद नी करग चांद बीए पर चालारो पुदे चांद करग चांद बीए पर चालारो पुदे बेला तोल्या इर चिंबी रांग का पिल्ये काल्याई पीला पाट पिल्ये पर चाला रोप दे पिल्ये काल्याई पीला पाट पिल्ये पर चाला रोप दे अल तो पल्या लिख दे पूजरी अल तो पल्या लिख दे पूजरी विच मैं तो दिख दे थाने दार पिलिये पर चाला रोप दे के करेंगी जचा गुजरी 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 के क जगड़ा करेंगिर छींबी गुजरी न्याय करेंगिर छींबी गुजरी न्याय करेंगा थानेंदर पिलिये पर चाला रुप दे न्याय करेंगा थानेंदर पिलिये पर चाला रुप दे वेला तोल्याई रचींबी गुजरी गुजरी वेला तोल्याई रचींबी गुजरी पिलिये काल्याई फिया पाट पिलिये पर चाला रुप दे पिलिये कल्याई पीरा पट पिलिये पेंचाड़ा रोप दे रोहतक में गाय जाने वाले इस लोग गेत में गर्ववती अपने ससुर पिता से विनती कर कह रही है कि उसे न तो कुछ खाना अच्छा लग रहा है न सोना मुझे तो बस सिंघाडे खाने का दिल है इसी प्रकार वो अपने देवर अपने पती से भी यही कह रही है रिष्टों में परस्पर प्रेम अधिकार भावना और आदर भाव दर्शाता ये सुन्दर लोग कीत सुनते हैं आने बावेर ना तोड़ा एक संग्याडे खाने नियू तो बत देज चाले डली कड़ सी पावें जाई उस मंदरां के बीच पाणी में पावें जारे गला भी उनके पूल सुगन दे आवे जाचा खाड़ी आते जोड़ जिठे के आगे जाचा खाड़ी आते जोड़ जिठे के आगे जाने बावेर ना तोड़ा एक संग्याडे बावें जाने बावेर ना तोड़ा एक संग्याडे बावें न्यूंतो बते दे जच लेडली कड़ सी पावें जाईयो समांदरां के बीचे पानी में पावें जाईयो समांदरां के बीचे पानी में पावें जाच खड़ी अथे जोड़े दूरे के अगे जाच खड़ी अथे जोड़े दूरे के अगे जाँने बावें ना तोड़ा एक सेंग्याडे बावें न्यूंतो बते दे जच लेडली कड़ सी पावें जाईयो समांदरां के बीचे पाणी में पावें जाईयो समांदरां के बीचे पाणी में पावें जाच खड़ी अथे जोड़े दूरे के आगे जाच खड़ी अथे जोड़े दूरे के आगे आने बावें ना तोड़ाए के सिंग्याडे बावें जाईयो समांदरां के बीचे पावें जाईयो समांदरां के बीचे पाणी में पावें जाईयो समांदरां के बीचे पाणी में पावें एरे गलाबी उनके फूलस गणे आवें एरे गलाबी उनके फूलस गणे आवें हमारी लोक संपदा के अंतरगत आने वाली 16 जन्सकार लोक गीतों में आज के संसकार सरिता कारिक्रम में सजे हमारी भारत के कला एवं संस्कृती संपन राज्य हर्याणा में बसे रोहतक अंचल से जन्म लोकगीत, रोहतक जो अपने मधुर लोकगीतों और विशेश रूप से एवशिया की सबसे बड़ी कपड़ा मार्केट और सरवाधिक डेरी ह होने के कारण हर्याणा का एक प्रसिद्ध अंचल है। इन ही लोकगीतों के साथ आज का संसकार सरिता कारिक्रम अब समाप्थ होता है। इन लोकगीतों की रिकॉर्डिंग हमें आकाश्वाणी केंद्र कुरुक्षेत्र से प्राप्त हुई। और अब नीता अगरबाल को अ आधारित कारिक्रम संसकार सरिता।